दोस्तों, क्या आपके साथ कभी ऐसा हुआ है कि किसी ipo में आप बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड थे, किसी कंपनी का नया ipo आ रहा था, आपने अलग-अलग डीमैट अकाउंट्स के थ्रू भी उसमें अप्लाई कर दिया, लेकिन फिर भी आपको ipo अलॉट नहीं हुआ? मेरे साथ तो डेफिनेटली हुआ है और ये तो हम सभी जानते हैं ऐसा क्यों होता है। जनरली किसी ipo के अंदर या फिर किसी कंपनी के अंदर बहुत ज़्यादा अगर इंटरेस्ट होता है तो वो ओवर सब्सक्राइब हो जाता है। ऐसे केस में लॉटरी बेस्ड सिस्टम से ही अलॉटमेंट होती है, तो बहुत ही कम चांसेस हो जाते हैं ipo अलॉट होने के। लेकिन ऑन द अदर हैंड एक Bonds का जो ipo आता है वो generally first come first serve basis पे अलॉट होता है। Bonds IPO की एक और खास बात होती है, देखिए जब आप कोई bond खरीदेंगे किसी कंपनी का, कोई पुराना सेकेंडरी मार्केट में आप bond खरीदेंगे तो जनरली इन्वेस्टमेंट 2 लाख या उससे ज्यादा हो जाती है। लेकिन जब कोई एक नया इशू आता है तो उस टाइम पे लगभग 10,000 की मिनिमम इन्वेस्टमेंट होती है। स्टॉक्स के ipo में हमने जनरली देखा है ये 14 से 15,000 होती है मिनिमम इन्वेस्टमेंट। सो इस वीडियो में हम Bonds के ipo की ही बात करने वाले हैं कि हम Bonds के ipo में अगर फिक्स्ड रिटर्न कमाना चाहते हैं तो हम कैसे अप्लाई कर सकते हैं, किन बातों का हम ख्याल रख सकते हैं, एक ipo को कैसे हम एनालाइज कर सकते हैं। हम एग्जांपल लेके चलेंगे Piramal capital and housing finance limited का, जिसका भी एक bond लाइव है। और ये जो एनालिसिस प्रोसेस है ये आप किसी भी bond के ipo पे अप्लाई कर सकते हैं। साथ में किसी भी bond के ipo में हमें ऑनलाइन कैसे अप्लाई करना है ये भी हम लाइव प्रोसेस देखेंगे। वीडियो इंटरेस्टिंग होगा, बने रहिए। लेटेस्ट फाइनेंस वीडियो देखने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। तो सबसे पहले हम कंपनी और उसका बिजनेस देखेंगे, फिर उसके Financials देखेंगे, की रेशोज देखेंगे, प्रोज एंड कॉन्स देखेंगे कंपनी के, फिर हम इशू की डिटेल्स देखेंगे और फाइनली इसमें हमें अप्लाई कैसे करना है वो भी हम एक बार क्विकली प्रोसेस देख लेंगे। सबसे पहले हम कंपनी और उसके बिजनेस की बात करते हैं। Piramal capital and housing finance limited 100% owned subsidiary है piramal एंटरप्राइजेज लिमिटेड की, जो एक फ्लैगशिप कंपनी है piramal ग्रुप की। अगर हम इसके बिजनेस की बात करें तो ये होलसेल फंडिंग करते हैं कॉर्पोरेट्स को, जिसमें मेनली रियल एस्टेट डेवलपर्स आ जाते हैं और स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेज आ जाते हैं। रिटेल पोर्टफोलियो भी इनका बहुत बड़ा नहीं है। एफ वाई एटीन के अंदर इनका करीब 13,300 करोड़ के आसपास था, जो 4% ऑफ लोन बुक था, और 44,300 करोड़ का ये बढ़ के हो गया है एफ वाई ट्वेंटी वन के अंदर, जो करीब 14% ऑफ लोन बुक का है। अब देखिए यहाँ पे कोई भी बैंक और NBFC generally retail loan book अपनी बढ़ाना चाहता है क्योंकि वहां पे उसका रिस्क डाइवर्सिफाई हो जाता है, तो ये लोग भी अपना रिटेल बुक ज्यादा से ज्यादा बढ़ाना चाहते हैं और इसीलिए इन्होंने डीएचएफएल को भी एक्वायर किया है। हालांकि वो अभी बिजनेस पूरा फुली इंटीग्रेट नहीं हुआ है। एज ऑन 31 मार्च 21 इनकी 19 ब्रांचेस हैं, एसेट अंडर मैनेजमेंट है करीब 3,23,500 करोड़ के। तो ये तो हो गया कंपनी और उसके बिजनेस के बारे में। अब हम इनके क्विकली Financials देख लेते हैं। मेनली रेवेन्यू और प्रॉफिट्स की बात करते हैं हम यहाँ पे। एफ वाई ट्वेंटी एटीन के अंदर हम देखते हैं इनके 46 करोड़ की रेवेन्यू थी। अब 2017 के अंदर ही ये कंपनी शुरू हुई थी, तो ऑब्वियसली एफ वाई ट्वेंटी एटीन के अंदर ज्यादा रेवेन्यू नंबर्स हम यहाँ पे एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। लेकिन एफ वाई ट्वेंटी नाइनटीन में आप देखेंगे फिनोमिनल ग्रोथ दिखाई है, करीब 5,500 करोड़ की यहाँ पे रेवेन्यूज हुए हैं। एफ वाई ट्वेंटी के अंदर 5,600 करोड़ के रेवेन्यूज हुए हैं। एफ वाई ट्वेंटी वन में ये रेवेन्यू थोड़ी सी कम हो गई है कोविड नाइनटीन के चलते, हर बिजनेस के अंदर ही कुछ ना कुछ हिट आया है।
अब यहाँ पे अगर हम प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें तो एफ वाई ट्वेंटी एटीन में लॉस किया था इन्होंने 31 करोड़ का, एफ वाई ट्वेंटी नाइनटीन में 14,000 करोड़ का प्रॉफिट किया था। ऑब्वियसली यहाँ पे एक फिनोमिनल जंप आया था। एफ वाई ट्वेंटी में इनके प्रॉफिट्स बहुत ज्यादा गिर गए, करीब 30 करोड़ के यहाँ पे प्रॉफिट्स आ गए, लेकिन एफ वाई ट्वेंटी वन में इन्होंने काफी रिकवरी करी, करीब 1000 करोड़ के यहाँ पे इनको प्रॉफिट हैं। तो कोविड नाइनटीन के चलते हम देख सकते हैं कि इनकी बहुत ज्यादा खराब हालत नहीं है, प्रॉफिट्स अभी भी ये 1000 करोड़ के कर रहे हैं। अब यहाँ पे अगर हम इनके की रेशियोज की बात करें तो net debt to equity ratio की पहले हम बात कर लेते हैं, जो है इनकी 2.1। अब देखिए जनरली हम कहते हैं जब डेट टू इक्विटी रेशियो देखते हैं, अगर हम किसी जनरल इंडस्ट्री की बात करते हैं तो हम वहां पे देखते हैं कि लेस देन 1 होना चाहिए, यानी कि आपका जो टोटल इक्विटी है, नेटवर्थ है, उससे ज्यादा डेट नहीं होना चाहिए। लेकिन कुछ सेक्टर्स ऐसे हैं जो लोन्स पे ही डिपेंडेंट होते हैं। अब बैंक्स और एनबीएफसी तो पहले लोन लेंगे, उसके बाद ही आगे लोन देंगे, इसीलिए इनका जो डेट टू इक्विटी होता है ये हाई होता है। इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनीज के साथ भी ऐसा ही कुछ होता है, वहां पे भी आप डेट टू इक्विटी थोड़ा सा हाई देखेंगे। लेकिन बैंक्स और एनबीएफसीज के अगर सेक्टर में हम इनको कंपेयर करें तो ये एक रीजनेबल नंबर है। हमने रिसेंटली देखा है काफी सारे बैंक्स और एनबीएफसीज का ये नंबर 3, 4 उससे भी ज्यादा है। नेट इंटरेस्ट मार्जिन की बात करें तो हेल्दी मार्जिन कमा पा रहे हैं, 5.8%, 5.6% मार्जिन हेल्दी लगते हैं। ग्रॉस एनपीए रेशियो देखें तो 3.5% का हुआ है, 2.1% से इंक्रीज होकर ये 3.5% हो गया है। अब ग्रॉस एनपीए क्या होता है? एनपीए होता है हमारा नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स, यानी कि ओवरऑल जो इनका लोन पोर्टफोलियो है, जो इन्होंने आगे लोन्स दिए हुए हैं, उनमें से कितने परसेंट डिफॉल्ट कर गए, उसे हम कहेंगे ग्रॉस एनपीए। अब उसके अंदर से भी जब हम कुछ प्रोविजंस निकाल देते हैं, यानी कि उनको राइट ऑफ करने के लिए लगा देता है बैंक, तो उसको हटाने के बाद हमारे पास बचता है नेट एनपीए। नेट एनपीए है इनका करीब 1.9% का, जो 1.5% से बढ़ गया है पिछले एक साल में। कोविड नाइनटीन के चलते काफी बैंक्स और एनबीएफसीज में इस तरीके का डिस्ट्रेस देखने को मिला है, लेकिन यहाँ पे मैं इसको बहुत ज्यादा डिस्ट्रेस नहीं कहूंगा। हालांकि आइडियली हम चाहते हैं कि भाई नेट एनपीए की रेशियो लेस देन 1% हो तो बहुत अच्छा है, लेकिन ये 1.9% की जो वैल्यू है, आप देखेंगे कि बहुत सारे बैंक्स और एनबीएफसीज की ये मोर देन 2%, 3%, 4% भी हुई है। तो अगर हम सेक्टर में कंपेयर करें तो 1.9% ज्यादा खराब नहीं है। रिटर्न ऑन एसेट इनके 20 में 0.6% थे, ऑब्वियसली हमने देखा है वहां पे काफी सारे प्रॉफिट्स इनके कम आए थे, लेकिन ये रेशियो बढ़ के अब 3% हो गई है। रिटर्न ऑन इक्विटी भी बढ़ के 9.6% हो गया है। So definitely on path to recovery. Capital adequacy ratio की बात करें तो 32.1% की है, ये एक हेल्दी रेशियो है। कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो क्या होती है? जो बैंक की मेन इक्विटी कैपिटल होती है और डिस्क्लोज्ड रिजर्व्स होते हैं, उस नंबर को जब हम एज अ रेशियो देखते हैं with respect to risk weighted assets, उसे हम कहते हैं टीयर 1 कैपिटल रेशियो। ये एक हेल्दी रेशियो है 32.1% की। सो कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो से हमें समझ में आता है कि ये वेल कैपिटलाइज्ड एनबीएफसी है। तो ये हो गए इसके की रेशियोज। अब हम इसके प्रोज एंड कॉन्स की बात कर लेते हैं। पहले प्रो की तो हमने ऑलरेडी बात की भी है, स्ट्रॉन्ग पेरेंटेज है piramal ग्रुप की। piramal ग्रुप ने काफी अच्छी परफॉर्मेंस दिखाई है दूसरे सेक्टर्स में भी, तो उसकी ये 100% सब्सिडियरी ही है।
फिर स्ट्रॉन्ग एसेट क्वालिटी है with healthy underwriting and asset management practices. Asset quality हमने इनके नंबर्स में भी देखा है, कोविड नाइनटीन के चलते भी कोई बहुत ज्यादा खराब नहीं हुए हैं इनके नंबर्स। हेल्दी कैपिटलाइजेशन है, हमने कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो भी इनका देखा है, वेल कैपिटलाइज्ड एनबीएफसी है और लो लेवरेज्ड बैलेंस शीट है, यानी कि बहुत हाई डेट नहीं है। डेट टू इक्विटी रेशियो भी बैंक्स और एनबीएफसी के हिसाब से हेल्दी है। डाइवर्सिफाइड फंडिंग सोर्सेज हैं, किसी एक फंडिंग सोर्स पे ये डिपेंडेंट नहीं है। अब ये जो कंपनी है ये जनरली डिपॉजिट्स रेज नहीं करती है, यानी कि हम यहाँ पे जाके अपना सेविंग अकाउंट या फिर कोई फिक्स डिपॉजिट नहीं करा सकते हैं। ये बाकी के सोर्सेज से फंड्स रेज करती है और वहां पे भी डाइवर्सिफाइड फंडिंग सोर्सेज हैं, किसी एक सोर्स पे ये डिपेंड नहीं करती है। तो ये हो गए इसके कुछ प्रोज। अब हम कॉन्स की बात करें तो इंपैक्ट ऑफ कोविड नाइनटीन तो हर कंपनी में ही हुआ है, तो डेफिनेटली एक कॉन तो ये रहा ही है। स्पेशली बैंक्स और एनबीएफसीज के ऊपर थोड़ा सा स्ट्रेस अभी भी बना हुआ है। DHFL not yet successfully integrated, इसके बारे में भी हमने ऑलरेडी बात कर ली है। डीएचएफएल को इन्होंने एक्वायर किया था। इस बिजनेस में काफी रिटेल पोर्टफोलियो इनको मिलता है जो अभी पूरा इंटीग्रेट नहीं हुआ है। डेफिनेटली इनको ये जल्दी से जल्दी करना चाहिए। इंक्रीज इन एनपीए लेवल्स, ये हमने ऑलरेडी देखा है कि इनके ग्रॉस एनपीए और नेट एनपीए बड़े हैं, लेकिन ओवरऑल देखें तो सारे ही बैंक्स और एनबीएफसीज के ये बड़े हैं। अब हम यहाँ पे इशू की डिटेल्स देखें तो इशू ओपन हो रहा है ट्वेल्थ जुलाई को, यानी कि आज ही ये ओपन हो चुका है। ट्वेंटी थर्ड जुलाई को ये क्लोज हो जाएगा। Non deposit taking housing finance company है, इसकी हमने ऑलरेडी बात कर ली है। दैट मींस कि यहाँ पे फिक्स्ड डिपॉजिट या हम सेविंग अकाउंट नहीं खुलवा सकते हैं। ऑफर साइज की अगर हम बात करें तो थाउजेंड रुपीज ईच NCD है, यानी कि जो एक NCD है उसकी वैल्यू थाउजेंड रुपीज की है। और यहाँ पे टोटल करीब वन थाउजेंड करोड़ तक ये रेज करना चाहते हैं टोटल मनी। इशू प्राइस रखा गया है पर NCD, NCD का मतलब है नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर, तो इसे हम दूसरे फॉर्म में bond भी बोलते हैं। फेस वैल्यू है इसकी रुपीज थाउजेंड पर NCD, ये हमने ऑलरेडी बात कर ली है। सो, जब भी कोई bond नया आता है उसके इशू प्राइस को हम उस टाइम पे फेस वैल्यू बोलते हैं। लीड मैनेजर है जेएम फाइनेंशियल। मिनिमम एप्लीकेशन है रुपीज टेन थाउजेंड की, यानी कि हमें मिनिमम दस एनसीडीज खरीदने पड़ेंगे, तो हमारी मिनिमम इन्वेस्टमेंट हो जाती है दस हजार रुपए की। नेचर ऑफ इन्वेस्टमेंट है सिक्योर्ड रिडीमेबल एनसीडीज। सिक्योर्ड का मतलब है कि जो इनके कंपनी के एसेट्स हैं उसके अगेंस्ट ये सिक्योर हो जाते हैं, विच मींस जो कंपनी के एसेट्स हैं उनको एज सिक्योरिटी यहाँ पे रखा गया है, तो ये सिक्योर्ड bond हो जाता है। इशुएंस डीमैट ओनली, यानी कि हम अपने डीमैट अकाउंट के थ्रू ही इसमें अप्लाई कर सकते हैं। बाई चांस आपने डीमैट अकाउंट नहीं खोला हुआ है तो उसका मैं नीचे आपको लिंक दे दूंगा। Allotment first come first serve basis पे है, जैसे हमने स्टॉक के केसेस में देखा है वहां पे तो लॉटरी सिस्टम होता है, यहाँ पे जो बंदा पहले अप्लाई कर लेगा उसको मिल जाएगा। कई बार तो जो थोड़े पॉपुलर Bonds होते हैं वो दो तीन दिन के अंदर ही खत्म हो जाते हैं। ऐसा माना जा रहा है कि ये वाला bond भी काफी जल्दी खत्म हो सकता है। एलोकेशन रेशियो अगर हम यहाँ पे देखें, मेनली तो हमें रिटेल से मतलब है, रिटेल इंडिविजुअल कैटेगरी को देखें तो यहाँ पे ये 40% यहाँ पे रिजर्व रखा गया है रिटेल के लिए, और ये हमारी हो जाती है कैटेगरी फोर। सो कैटेगरी फोर को क्या कूपन रेट यानी कि क्या इंटरेस्ट रेट मिल रहा है ये भी हम देख लेते हैं।
पहले हम टेनर की बात करते हैं। टेनर मतलब कितने साल के लिए हम ये bond खरीद रहे हैं। सो यहाँ पे टेनर रखा गया है 26 मंथ्स, यानी कि करीब दो साल। तीन साल का भी एक ऑप्शन है, फाइव इयर्स का भी एक ऑप्शन है और टेन इयर्स का भी एक ऑप्शन है। आप इसमें से कोई भी ऑप्शन चूज कर सकते हैं। आपको इंटरेस्ट कैसे चाहिए वो भी आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। आपको एनुअल चाहिए या फिर cumulative at the end of the tenure आप वैसे लेना चाहते हैं तो आप वो भी सेलेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पे हम कैटेगरी फोर का कूपन रेट देख लेते हैं, हमें तो मेनली इसी से मतलब है। यहाँ पे अगर हम दो साल के लिए लेते हैं तो ये 8.35% का इंटरेस्ट रेट हमको मिलता है, जो बढ़ के अगर 10 साल तक का लेते हैं हम तो करीब 9% का यहाँ पे हो जाता है। ये फिक्स्ड रिटर्न्स हैं। ये जो एनसीडीज हैं इनको लिस्ट किया जाएगा बीएसई और एनएसई पे भी, विच मींस कि इसको मैच्योरिटी से पहले भी अगर हम बेचना चाहते हैं तो हम इनको स्टॉक एक्सचेंजेस पे बेच सकते हैं अपने डीमैट अकाउंट के थ्रू, या फिर GoldenPi के थ्रू भी हम बेच सकते हैं। GoldenPi में इसमें अप्लाई कैसे करना है वो भी मैं आपको अभी जल्दी ही दिखाता हूं। इसकी रेटिंग की बात करें तो केयर ने इसे दिए है double A rating. Top rating होती है ट्रिपल ए, उससे नीचे वाली रेटिंग आ जाती है डबल ए। तो केयर ने भी इनको डबल ए रेटिंग दी है, इकरा ने भी इनको डबल ए रेटिंग दी है। अब Bonds में ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए GoldenPi एक काफी अच्छा प्लेटफॉर्म है। इनफैक्ट अगर हम किसी bond को मैच्योरिटी से पहले भी बेचना चाहते हैं तो भी हम GoldenPi के थ्रू बेच सकते हैं, इसीलिए मैं इसको प्रेफर करता हूं। और बाई चांस अगर आपने GoldenPi पे अभी तक अकाउंट नहीं खोला है तो मैं नीचे लिंक दे दूंगा आपको डिस्क्रिप्शन में, आप अकाउंट खोल सकते हैं। और इस पे हमने एक वीडियो भी करा था जहां पे हमने GoldenPi में अकाउंट खोलना कैसे है, उसका भी मैं आपको लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो एक बार आपने अकाउंट खोल लिया है, हम लॉगिन कर लेंगे। मैंने ऑलरेडी अकाउंट खोला हुआ है GoldenPi पे, तो मैंने ऑलरेडी लॉगिन कर लिया है अपने अकाउंट में। अब जब आप मेन पेज पे आ जाते हैं तो आप नीचे आके यहाँ देख सकते हैं सारे करंट आईपीओज यहाँ पे लिस्टेड होते हैं। अदरवाइज आप यहाँ पे कलेक्शंस में जाके भी सारे आईपीओज को देख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए piramal का अभी करंट ipo चल रहा है। ये जो इनके डिफरेंट डिफरेंट सीरीज हैं उनके अलग अलग इंटरेस्ट रेट्स भी यहाँ पे दिखा रहा है। तो यहाँ पे हम डेमो के लिए टू ईयर वाला bond ले लेते हैं। लेट्स से हम ये 8.35% वाले bond के अंदर अगर इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो हम व्यू डिटेल्स पे जाएंगे। तो ये देखिए आपको यहाँ पे सारी डिटेल्स मिल जाएंगी। ऑलरेडी हम ये सारी डिटेल्स डिस्कस कर चुके हैं पहले ही। और फिर हम अप्लाई करने के लिए यहाँ पे अप्लाई ipo पे क्लिक कर सकते हैं। आप यहाँ पे सारी की सारी हाईलाइट्स भी देख सकते हैं। क्रेडिट रेटिंग केयर की डबल ए है, इकरा की डबल ए नेगेटिव है, फिर डेट क्वालिटी की हाईलाइट्स, ये सारी चीजें आप देख सकते हैं। हम अप्लाई ipo पे क्लिक कर देते हैं, नीचे आ जाते हैं। हम यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं कि हम कौन सी सीरीज के अंदर इन्वेस्ट कर रहे हैं। अगर आप रिटेल कैटेगरी के थ्रू कर रहे हैं, यानी कि अप टू टेन लैक्स इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप रिटेल कैटेगरी के थ्रू करेंगे और आप यहाँ से करेंगे। अदरवाइज आप मोर देन टेन लैक्स इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप एच एन आई कैटेगरी में आ जाएंगे, फिर आप यहाँ से इन्वेस्ट करेंगे। अभी हमने ये सीरीज टू सेलेक्ट कर ली है 26 मंथ्स के लिए 8.35% यहाँ पे क्यूमुलेटिव इंटरेस्ट हमने यहाँ पे सेलेक्ट किया है, यानी कि मैच्योरिटी के बाद सारा जितना भी इंटरेस्ट बनेगा हमारा कंपाउंड इंटरेस्ट वो एक साथ हमको मिलेगा। टोटल 10 यूनिट्स हैं यहाँ पे। अभी हम मिनिमम यूनिट्स ही लेके चल रहे हैं। एग्जांपल के लिए इन्वेस्टमेंट 10,000 होगी यहाँ पे।
टोटल इन्वेस्टमेंट हमारी टेन थाउजेंड हो जाती है। यहाँ पे आप अपनी डिटेल्स चेक कर सकते हैं, name, email, mobile number, continue पे आप क्लिक कर देंगे। फिर आपको डालना है अपना पैन, फिर डालना है डीमैट प्रोवाइडर कि आपका जहां पे भी डीमैट अकाउंट है वो सीडीएसएल या फिर एनएसडीएल जहां पे भी रजिस्टर्ड है। अभी मैं जीरोधा के थ्रू अप्लाई करने वाला हूं, तो सीडीएसएल में क्योंकि जीरोधा रजिस्टर्ड है तो मैंने यहाँ पे सीडीएसएल सेलेक्ट कर लिया है। फिर आपको यहाँ पे डालना है अपना क्लाइंट आईडी नंबर। अब ये क्लाइंट आईडी नंबर कहाँ से मिलता है ये भी हम देख लेते हैं। जीरोधा में जब आप लॉगिन कर लेते हैं तो आप उसके कंसोल में जाते हैं तो देखिए आपको यहाँ पे एक डीमैट आईडी मिल जाता है। ये 16 डिजिट नंबर आपको यहाँ पे डाल देना है। ये मैंने ऑलरेडी अपना डाल दिया है। उसके बाद हम नीचे आ जाते हैं, हमको पेमेंट करनी है, अपना आप यूपीआई डाल देंगे और यहाँ पे आप अप्लाई ipo पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही हम क्लिक करेंगे हमको इस तरीके की स्क्रीन मिल जाएगी, प्रोसेसिंग योर ipo एप्लीकेशन, आपका ipo अप्लाई हो चुका है। एक बार यूपीआई आईडी आपने डाल दिया, उसके बाद आपको जो आपकी मेन यूपीआई ऐप है, चाहे आपकी बैंक की यूपीआई ऐप है या फिर पेटीएम है या फिर फोन पे है, आपको ध्यान रखना है उस ऐप पे जाके आपको मैंडेट एक्सेप्ट करना है विद इन 48 आवर्स, अदरवाइज आपका ये ipo नहीं लगेगा। बहुत लोग यहाँ पे ये लास्ट स्टेप स्किप कर देते हैं, तो ये आपको जरूर ख्याल रखना है। और दूसरी बात का ध्यान ये भी रखना है कि जब आप ये यूपीआई आईडी डालते हैं तो कई बार लोग पैनिक हो जाते हैं कि मेरे पास तो मैंडेट ही नहीं आया। मैंडेट आने में थोड़ा सा टाइम लग जाता है, तो जब आप यूपीआई ऐप अपनी थोड़े टाइम बाद खोलेंगे तो वहां पे आपको मैंडेट आ जाएगा, आप वहां पे जाके एक्सेप्ट कर लीजिए तो आपका ipo अप्लाई हो जाएगा। तो मैं अब अपने अकाउंट में जाके देख सकता हूं कि मेरी एप्लीकेशन यहाँ पे लग गई है। तो इस तरीके से हमारा ipo अप्लाई हो जाता है किसी भी bond का।